जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम सभी स्टूडेंट्स को वेलकम है आपका तरुणा डिफेंस एकेडमी के यूट्यूब चैनल में। और आज के क्लास में हम जीके और जीएस के पीछे पाँच साल में पूछे गए प्रश्नों में से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं। तो मॉडल पेपर रहेगा आपका ये, कमेंट बॉक्स में ईमानदारी के साथ आपको जवाब देना है और इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप में। इसके अलावा भी आपको बहुत सारे ओरिजिनल पेपर्स कराए हुए हैं। तरुणा डिफेंस एकेडमी का ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और वहाँ पे आप इसका लाभ ले सकते हैं। चलिए फटाफट से पहला प्रश्न आपके सामने, प्राचीनतम वेद कौन सा है? ओल्डेस्ट वेद आपको बताना है, तो ये आपको पता ही है ऋग्वेद है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में। हाँ, सारनाथ सही जवाब होगा यहाँ पे। सारनाथ में इन्होंने अपना जो है पहला उपदेश दिया। वैसे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं तो ज़्यादा कंफ्यूजन हमको होगा नहीं, थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होता है तो भी ऑप्शन देख के हमें याद आ जाएगा। लुम्बिनी नोट करेंगे यहाँ पे, लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था। जब जन्म पूछा जाए तो लुम्बिनी में हुआ था। लुम्बिनी है कहाँ पे? ये नेपाल में। ठीक है, उपदेश की बात की जाए तो उपदेश सारनाथ में। ठीक है, तो इसको हम नोट कर लेंगे। नेक्स्ट प्रश्न, अयोध्या में भगवान राम का जन्म हुआ था, भगवान राम का जन्म हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं हम। 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय, दयानंद सरस्वती, विवेकानंद जी। राजा राम मोहन राय के द्वारा स्थापना हुई थी, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, इन्होंने जो है आपको ध्यान होना चाहिए जब सती प्रथा पर रोक लगाई गई थी तो वो इनके ही द्वारा प्रयास किए गए थे। विलियम बेंटिंक के द्वारा लगाई गई थी सती प्रथा पर रोक, राजा राम मोहन राय के प्रयासों से। ये प्रश्न आया हुआ है, इसको नोट करेंगे। ठीक है, बुलंद दरवाजा किसके द्वारा बनाया गया था? हुमायूं, अकबर, बाबर, औरंगजेब। बुलंद दरवाजा अकबर ने बनाया था। ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। गुजरात विजय के उपलक्ष्य में इसका निर्माण करवाया गया था। और कहाँ पे है ये? कहाँ पर है? फतेहपुर सीकरी में है ना, फतेहपुर सीकरी। ठीक है, तो ये थोड़ा बहुत आपको ध्यान होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न, कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? अभी थोड़े दिन पहले मैंने देखा था, दिल्ली में। ठीक है, दिल्ली में कुतुब मीनार का निर्माण हुआ है। अगर पूछा जाए कि ये निर्माण किसने करवाया तो शुरुआत की थी, शुरुआत की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरुआत की थी। और पूरा किसने करवाया? पूछा जाए कि पूरा किसने करवाया तो पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश कौन है ये? रजिया सुल्तान नाम सुना है ना, उसके पापा जी, ठीक है। चलो यहाँ पे दिल्ली सही जवाब हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से गुजरती है? कौन कौन से राज्य हैं? आठ राज्य आपको पता होना चाहिए। आठ राज्य हैं, पता होना चाहिए आपको कौन कौन से हैं। गुजरात है, बिल्कुल ठीक है। और कौन है? राजस्थान है, राजस्थान है और मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, और कौन सा है? पश्चिम बंगाल। बताएंगे जल्दी जल्दी फटाफट से बताएं। झारखंड है, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं। तो यहाँ पे कौन सा गुजरात आ रहा है और झारखंड आ रहा है, मिजोरम आ रहा है, मतलब पहला, दूसरा और चौथा, पहला, दूसरा और चौथा सी ऑप्शन में है, तो सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, इनमें से कौन सी रबी की फसल है? रबी की फसल कौन सी है? चावल, सरसों, मोटे अनाज, कपास। देखो मुख्यतः जो हमारे यहाँ फेमस है इंडिया में, उसमें एक तो आता है रबी की फसल, एक तो है रबी की फसल, दूसरा कौन सा है? खरीफ वाली, खरीफ की फसल, और तीसरी कौन सी है? जायद की फसल। ये यहाँ पे फेमस है, ठीक है। रबी की फसल में क्या क्या फेमस है? गेहूँ फेमस है, ठीक है। मैं सारे बता देती हूँ, वैसे आपको पता भी होगा। जौ है, सरसों को भी इसमें इंक्लूड किया जाता है, सरसों, सरसों को भी इसमें इंक्लूड किया जाता है। उसके अलावा चना, ठीक है। खरीफ की फसल में देखें तो चावल, मक्का और ज्वार आता है क्या इसमें? ज्वार। जायद की फसल में खरबूज, तरबूज, ककड़ी वगैरह जो है, ठीक है, ये सब जायद की फसल में आएगा। तो यहाँ पे रबी की फसल पूछा है तो सरसों हो जाएगी क्या यहाँ पे? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आ, सी क्या बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा, बी, सरसों, मस्टर्ड, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारत में कितनी फसली ऋतुएं पाई जाती हैं?
ये प्रश्न ऐसा है कि अलग-अलग विद्वान जो हैं या अलग-अलग बुक्स के राइटर हैं, इसको थोड़ा अलग तरह से प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो भारत में कितनी फसली ऋतुएं पाई जाती हैं? अगर मोटे तौर पर हम देखें तो इसमें खरीफ, रबी और जायद फसली ऋतुएं पूछा है, क्रॉपिंग सीजन्स, फसली ऋतुएं, फसल उगाने के आधार पर कितनी ऋतुएं हैं? तो तीन तरह से हम फसल उगाते हैं इंडिया में मोस्टली, खरीफ, रबी और जायद, तो तीन होनी चाहिए, ठीक है। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, किस तारीख को पृथ्वी की स्थिति सूर्य के सबसे नज़दीक होती है, पास होती है? ये दिन होता है आपका तीन जनवरी का। तीन जनवरी यहाँ पे सही जवाब है। तीन दिसंबर को सबसे अधिकतम दूरी होती है, अधिकतम दूरी, ठीक है, अधिकतम दूरी पृथ्वी और सूर्य के मध्य, ठीक है, तीन दिसंबर को, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अपसौर अवस्था, अपसौर, ठीक है। और ये तीन जनवरी को हम बोलते हैं उपसौर। इस दिन पृथ्वी और सूर्य बहुत अधिक पास में होते हैं, सबसे न्यूनतम कम दूरी होती है इस दिन इन दोनों के मध्य। बी ऑप्शन सही है। निम्न गैसों में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सात आठ बार पूछा जा चुका है आर्मी के एग्जाम में। ग्रीन हाउस गैस नहीं है वो बताना है। तो पहले आपको मुख्य ग्रीन हाउस गैस पता होनी चाहिए कौन सी है। मुख्य गैस में सी ओ टू आता है, मीथेन आती है आपकी, मीथेन आती है सी एच फोर, जिसका सूत्र है सी एच फोर, और, अ, एन ओ टू आ जाएगी, है ना, और सी एफ सी आ जाएगी, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये सारी ग्रीन हाउस गैस में सम्मिलित होती हैं। तो इनमें से कौन सा नहीं है वो बताना है। ऑक्सीजन नहीं है, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं है। ग्रीन हाउस में होता क्या है, ग्रीन हाउस प्रभाव, ये जो वैश्विक तापमान है उस तापमान को इंक्रीज करती है, बढ़ाती है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, भारत के प्रथम गृह मंत्री इनमें से कौन थे? गृह मंत्री, होम मिनिस्टर बताना है, समझ रहे हैं, होम मिनिस्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, ए ऑप्शन सही है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय तिरंगे ध्वज में अशोक चक्र का रंग कौन सा है? तिरंगा जो है हमारा, अशोक चक्र का रंग कैसा है? गहरा नीला, नेवी ब्लू, ठीक है। चौबीस तिल्लियाँ होती हैं इसमें, पता होना चाहिए आपको, चौबीस तिल्लियाँ, ये प्रश्न भी आया हुआ है, तिल्लियाँ, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य दिए गए हैं? भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य कितने हैं?
बता पाएंगे? तो मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। पहले नहीं थे ये संविधान में, इसके बाद सरदार स्वर्ण सिंह की जो समिति थी उनकी सिफारिश से संविधान में संशोधन किया गया और फिर इसको सम्मिलित किया गया है। तो मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी हो गई? ग्यारह हो गई। किसमें है ये? संविधान के भाग चार में, भाग चार में उसका भी क पार्ट, ठीक है। और अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद या आर्टिकल बोल सकते हैं हम। तो अनुच्छेद बता पाएंगे, किसी को ध्यान है तो इक्यावन क, इक्यावन क में जोड़ा गया है मूल कर्तव्यों को, जिनकी संख्या है ग्यारह। और बयालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन था उसमें जोड़ा गया है। स्वर्ण सिंह समिति थी, नाम था सरदार स्वर्ण सिंह समिति, उसकी सिफारिश पे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी है? राज्यसभा पूछा है, राज्यसभा में है तीस वर्ष। और अगर आपको राज्य विधानसभा पूछे, राज्य विधानसभा या लोकसभा पूछे तो पच्चीस वर्ष होती है लोकसभा में, लोकसभा में या राज्य विधानसभा, राज्य विधानसभा यहाँ पे होती है पच्चीस वर्ष और राज्यसभा में होती है तीस वर्ष। कंफ्यूज नहीं होंगे, नोट कर लो इसको सही से। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? खरीफ की फसल बतानी है। अभी अभी आपको बहुत मैंने बताया था रबी, खरीफ और जायद तीनों की फसल के बारे में। तो खरीफ में क्या आ जाएगा? कपास आ जाएगा। कपास ए ऑप्शन क्या है? सही है, ठीक है। ये साथियों आपके जीके के पंद्रह प्रश्न हो चुके हैं, साइंस के आ गए हैं। अब समय की एसआई यूनिट क्या है? समय की होती है जी सेकंड। क्या होती है? सेकंड, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है, एक कर्ष कितने ग्राम के बराबर होता है? एक कर्ष जो है बारह ग्राम के बराबर होता है। नेक्स्ट है, पास्कल किसकी इकाई है? पास्कल, पास्कल, पास्कल होती है दाब की इकाई, बी ऑप्शन आपका सही है। आर्द्रता की जो इकाई है या इसका जो मात्रक है वो आर्द्रता मापी में इसको मापा जाता है। और वर्षा का जो मापन किया जाता है मिलीमीटर में होता है। तापमान को सेल्सियस में मापा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, प्राथमिक रंग है, प्राथमिक रंग, प्राथमिक रंग होते क्या है वैसे आपको पता हो तो ये प्रकृति के अंदर होते हैं, इनको किन्हीं और रंगों के संयोग से मिलाने की आवश्यकता नहीं होती, ये अपने आप में ही स्वतंत्र रंग है। प्राथमिक रंग इसमें होता है नीला, हरा, लाल, नीला, हरा, लाल, तो सारे सही हो गए, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट प्रश्न, विसर्पी घर्षण होता है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन, विसर्पी घर्षण क्या होता है? स्लाइडिंग फ्रिक्शन क्या होता है?
विसर्पी घर्षण जो है ये सीमित घर्षण से कुछ कम मान सकते हो, इसको कुछ कम होता है। इस कारण जो है वस्तुएं, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में विसर्पण या इंग्लिश में हम स्लाइड बोल सकते हैं, वस्तुएं जो है स्लाइड करती हैं। जैसे कोई ऊंची सतह से नीचे की ओर जाना, एक स्लाइड कर रही एक तरह से, इसमें घर्षण कम होता है। तो जब घर्षण सीमित घर्षण से कम होगा उसको हम स्लाइडिंग फ्रिक्शन बोल देते हैं। तो ये ऑप्शन हमारा बी में आ जाता है, सीमित घर्षण से थोड़ा कम होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, मानव शरीर में सबसे बड़ी अस्थि कौन सी है? Large largest bone in a human body बताना आपको, सबसे बड़ी अस्थि। ये प्रश्न आपका पढ़ा हुआ है, पढ़ा हुआ है I am sure, बिल्कुल। डी ऑप्शन फीमर, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं उर्विका, फीमर, ठीक है, ये पैर में होती है, जांघ में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, पीयूष ग्रंथि पाई जाती है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पीयूष ग्रंथि ये मस्तिष्क के नीचे पाई जाती है, ठीक है, मस्तिष्क के नीचे वाले हिस्से में पाई जाती है। ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किन में एनीमिया होने का खतरा अधिक होता है? तो जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं उनमें अधिक खतरा होता है एनीमिया होने का, रक्त की कमी होती है, आयरन की कमी होती है इस रोग में। नेक्स्ट है, विटामिन सी की कमी से जो रोग होता है उसको क्या कहा जाता है? विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। खट्टे फल वाला विटामिन कौन सा है? विटामिन सी ही है, विटामिन सी ही है, ठीक है। खट्टे फल खाने चाहिए जिससे विटामिन सी की पूर्ति हो, लाइक संतरा हुआ, नाशपाती, वो नाशपाती अनानास हो गया, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? स्कर्वी अभी अभी ऊपर आ चुका है ये, विटामिन सी की कमी के कारण, विटामिन सी की कमी के कारण स्कर्वी रोग होता है। नेक्स्ट प्रश्न, निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? निमोनिया फेफड़ों में इफेक्ट पड़ता है इसका, फेफड़ों में, तो लंग्स यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, निमोनिया। नेक्स्ट प्रश्न, मनुष्यों में यूरिया किसमें बनता है? यूरिया, यूरिया आपका बनता है लीवर में, है ना, लीवर जिसको हम हिंदी में यकृत बोलते हैं। ये क्या करता है? एमिनो अम्ल को, एमिनो जो अम्ल होता है उसको यूरिया में धीरे धीरे कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो यकृत यानी लीवर आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस भाग में बनती हैं? लाल रक्त कणिकाएं, बिल्कुल सही जवाब, ये बोन मेरो जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है लाल रक्त कणिकाओं का। मानव शरीर का रक्त बैंक क्या कहलाता है? क्या नाम होता है रक्त बैंक का? मानव शरीर के रक्त बैंक का प्लीहा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, प्लीहा, ठीक है। नेक्स्ट, डिप्थीरिया से होता है, डिप्थीरिया किससे होता है ये आपको बताना है। डिप्थीरिया जो रोग है, एक रोग का नाम है डिप्थीरिया, किस से होता है? तो ये बैक्टीरिया से फैलता है, जीवाणु से, ठीक है, जीवाणु से फैलता है ये। तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ये क्लास यहाँ पे समाप्त होती है। तीस में से कितने प्रश्न आपके सही हुए कमेंट करके ज़रूर बताएं और क्लास पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।